नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने वन महोत्सव का किया उद्घाटन। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने मंगलवार को रांची जिले के अनगढ़ा प्रखंड के गांधी ग्राम में बहत्तरवें राज्य स्तरीय वन महोत्सव का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि झारखंड की हरियाली बढ़ाने के लिए वृक्षारोपण जरूरी है। ये हमारे जीवन के आधार हैं। प्रकृति के इन अमूल्य धरोहर की रक्षा हमारा कर्तव्य है। कागजों के बजाय पौधारोपण को धरातल पर उतारे। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि झारखंड का सम्मान यहाँ के जंगल, पहाड़ और नदियाँ हैं। ये जीवन जीने के आधार हैं। मौसम विभाग के अनुसार मौसम सामान्य रहने की संभावना है। मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि रांची, खूंटी, रामगढ़, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा, पाकुड़, साहेबगंज में कहीं कहीं वज्रपात और मेघ गर्जन की संभावना है। इसे देखते हुए विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं मानसून कमजोर रहने की भी संभावना है। बता दें, मानसून की ऐसी स्थिति राज्य में अगले तीन दिनों तक बनी रह सकती है। झारखंड के नवनियुक्त राज्यपाल रमेश बैस पहुंचे रांची। झारखंड के नवनियुक्त राज्यपाल रमेश बैस मंगलवार शाम रांची पहुंचे। बता दें, रमेश बैस का रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने उनका स्वागत किया। एयरपोर्ट से बाहर उनको गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। रांची एयरपोर्ट पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के अलावा मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, राज्यपाल के अपर मुख्य सचिव शैलेश कुमार सिंह, कैबिनेट सचिव वंदना दादेल, डीजीपी नीरज सिन्हा व अन्य अधिकारी मौजूद रहे। मुख्यमंत्री ने राज्यपाल को पुष्प गुच्छा देकर स्वागत किया। देवघर मेला को लेकर श्रद्धालुओं से लेकर दुकानदार वर्ग तक वर्ष भर भगवान शिव का पवित्र महीना सावन मास का इंतजार करते हैं, मगर इस वर्ष भी कोरोना संक्रमण के कारण कांवड़ यात्रा नहीं होगी। बता दें, मेला का भी आयोजन नहीं होगा। ऐसे में इस वर्ष भी सावन का बाजार संक्रमण की भेंट चढ़ जाएगा। सावन शुरू होने में एक सप्ताह से कम वक्त रह गया है, मगर बाजार में हलचल बिल्कुल नहीं दिख रही। आमतौर पर केसरिया कपड़ों, सुंदर कांवड़ और पूजा सामग्री से सजा रहने वाला बाजार सुना है। इसका असर बाजार व्यापारियों पर पड़ा है। सरकारी खाली जमीन पर लगाए जाएंगे पौधे, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि इस साल वन महोत्सव कार्यक्रम के तहत पूरे झारखंड में एक करोड़ सत्तर लाख पेड़ लगाए जाएंगे। रांची जिले में एक लाख पौधे लगेंगे। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने सभी अधिकारियों को निर्देश दिया है कि जितनी भी सरकारी जमीन खाली पड़ी हुई है उन सब पर पेड़ लगाए जाएं। मुख्यमंत्री वन महोत्सव कार्यक्रम के उद्घाटन अवसर पर रांची के गांधीग्राम में जनता को संबोधित कर रहे थे। गुमला में आईडी विस्फोट में जवान घायल। झारखंड के गुमला जिले में नक्सल अभियान के दौरान कोबरा बटालियन का एक जवान घायल हो गया है। बताया गया कि गुमला जिले के कुरुमगढ़ थाना क्षेत्र के मरवा जंगल में माओवादियों के द्वारा लगाए गए आईडी की चपेट में आने से जवान घायल हो गया। घायल जवान को एयरलिफ्ट कर रांची लाया गया। उसके बाद जवान को हेलीकॉप्टर से लाने के बाद अस्पताल ले जाया गया। बता दें, इससे पूर्व जवान को ले जाने के लिए रांची के खेलगांव स्थित हेलीपैड के पास पुलिस पूरी तैयारी के साथ मौजूद थी।
दूसरे राज्यों में जाकर केस का अनुसंधान करेगी स्पेशल टीम। साइबर ठगी के मामले का निष्पादन करने के लिए गठित स्पेशल टीम अब दूसरे राज्य में जाकर केस का अनुसंधान करेगी। इसके लिए स्पेशल टीम के सदस्यों को सूची तैयार करने का निर्देश दिया गया है। कहा गया है कि किन किन राज्यों से जुड़े मामले हैं, उन सभी की लिस्ट बनाई जाए। उस सूची में स्पेशल टीम के अफसरों के नाम भी अंकित किए जाएँ। तैयार सूची के आधार पर एसएसपी के निर्देश पर सभी को केस अनुसंधान के लिए दूसरे राज्य में भेजने की अनुमति दी जाएगी। यूपी की जनसंख्या नीति चुनावी नौटंकी, झामुमो। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ द्वारा जनसंख्या नीति लागू किए जाने के साथ ही झारखंड में भी इस पर बहस शुरू हो गई है। इस बीच सत्तारूढ़ गठबंधन की ओर से राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि जनसंख्या नियंत्रण जरूरी है, लेकिन अच्छा यह होगा कि इसके लिए नीति केंद्र सरकार लाए। झारखंड कांग्रेस के प्रमुख और राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने कहा कि सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो जनसंख्या नीति लाई गई है उसके पीछे भाजपा का एजेंडा क्या है। उन्होंने कहा कि हालाँकि अर्थव्यवस्था के विद्यार्थी के तौर पर मैं मानता हूँ कि हम जनसंख्या का विस्फोट सहन नहीं कर सकते, इससे हमारे संसाधनों पर दबाव बढ़ेगा। अब मात्र आठ मिनट में हो सकेगी पूरी ट्रेन की धुलाई। अब हटिया यार्ड में ट्रेनों के कोच की धुलाई और बेहतर ढंग से तथा कम समय में हो सकेगी। इससे समय की बचत भी होगी। इसके लिए हटिया यार्ड में ऑटोमेटिक कोच वॉशिंग प्लांट लगाया जाएगा। इस व्यवस्था के तहत 200 कोच की सफाई 24 घंटे में हो सकेगी। बता दें, मशीन से मात्र आठ मिनट में पूरी ट्रेन की सफाई हो सकेगी, जबकि ट्रेन में अमूमन 24 कोच होते हैं। झारखंड में 40 नए केस मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ बीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ सैंतालीस है। भारत में चालीस हज़ार दो सौ पंद्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चौबीस हज़ार एक सौ चौवन है।